हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys doing great. Welcome back once again to our YouTube channel. So dear student, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एनटीपीसी के बारे में। अपकमिंग एनटीपीसी के एग्जाम में क्या रहने वाला है सिलेक्शन प्रोसेस, इसके बारे में बात करेंगे। कितना स्टेज का एग्जाम होगा, इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। Then हम लोग देखेंगे सैलरी आपको कितना मिलेगा अगर आप एनटीपीसी, रेलवे के एनटीपीसी को क्वालिफाई करते हो। इसके अलावा हम लोग डिस्कस करेंगे जो पोस्ट आपको मिलता है वो ट्वेल्थ बेसिस पे किस किस पोस्ट में आप जा सकते हो, यानी अगर आप ट्वेल्थ किए हो एंड एनटीपीसी आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपको कौन कौन सा पोस्ट मिलेगा जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो ग्रेजुएशन के लिए कौन कौन सा पोस्ट जो है एलिजिबल है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एक ओवरऑल आपको आइडिया मिल जाएगा कि अगर आपको आने वाले एनटीपीसी के लिए प्रिपेयर करना, अभी से आपको प्रिपेयर रहना है तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता होना ही चाहिए, तभी जाके आप उससे सही डायरेक्शन पे आप स्टडी करोगे, अपना प्रिपरेशन करोगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले RRB, you know that RRB means क्या होता है? RRB stand for railway recruitment board, यानी जो एग्जाम लेती है, इजंट it. And NTPC का मतलब क्या होता है? देखो, एक एनटीपीसी होता है पीएसयू, पब्लिक सेक्टर यूनिट में एनटीपीसी होता है, जहां पे आपको जॉब मिलता है ग्रेजुएशन जो गेट करता है इंजीनियरिंग के बाद उन लोग को मिलता है, या फिर आप यूपीएससी के थ्रू वहां पे जाता है जो नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन होता है। लेकिन वो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे NTPC stand for non technical popular category, मतलब रेलवे में जो नॉन टेक्निकल में, टेक्निकल में काफ़ी पॉपुलर कैटेगरी होता है, जैसे सीनियर सेक्शन इंजीनियर होता है, जूनियर इंजीनियर होता है और बहुत सारा होता है। लेकिन नॉन टेक्निकल में जो पॉपुलर कैटेगरी होता है उसको एनटीपीसी कहा जाता है रेलवे में, समझ रहे हो। यानी कि नॉन टेक्निकल में सबसे जो पॉपुलर कैटेगरी है उसमें अगर आपको जॉब लेना है, यानी कि अगर आप नॉन टेक्निकल स्टूडेंट हो एंड आपका पॉपुलर कैटेगरी एनटीपीसी का सबसे अच्छा पोस्ट में आपको जॉब लेना है तो आपको एनटीपीसी को क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो ये तो इसका सिंपल सा मतलब हो गया। Now we are going to discuss about अगर आप ट्वेल्थ पास किए हो, ठीक है, एंड ट्वेल्थ पास किए हो तो आप किस किस पोस्ट के लिए जा सकते हो थ्रू एनटीपीसी, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप एज जान लो। एज मिनिमम अगर मैं बात करूंगा ट्वेल्थ बेस्ड पोस्ट के लिए तो एज लिमिट का अगर मैं बात करूंगा तो मिनिमम होना चाहिए आपको अठारह एंड मैक्सिमम होना चाहिए थर्टी थ्री। Now dear student, मैं आपको ये बता देता हूँ, यहाँ जो बताया गया ना मैक्सिमम थर्टी थ्री, ये विदाउट रिलैक्सेशन है। यहाँ पे आपको अलग से रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर आप एस टी एंड एस सी हो तो आपको अलग रिलैक्सेशन मिलेगा, अगर आप ओबीसी हो तो आपको अलग रिलैक्सेशन मिलेगा। I think OBC का अगर मैं बात करूँ थ्री ईयर रहता है, ठीक है, एंड अगर मैं बात करूँ एस टी सी का तो फाइव ईयर रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर ओबीसी का मैं बात करूँगा तो थ्री ईयर और जोड़ लो, यानी आपका थ्री थर्टी सिक्स ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हो। एंड अगर आप एस टी एस सी से बिलोंग करते हो तब यहाँ पे थर्टी थ्री प्लस फाइव जुड़ जाएगा, यानी थर्टी एट ईयर तक आप इन सभी पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। अब now we are going to discuss what के ट्वेल्थ पोस्ट, सर मैंने ट्वेल्थ करा है तो एनटीपीसी का कौन कौन सा पोस्ट मुझे मिल सकता है अगर मैं एनटीपीसी को क्वालिफाई कर गया तो। तो देखो यहाँ पे एक हो जाता है आपका जूनियर टाइम कीपर, ठीक है, then आ जाता है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसके लिए जा सकते हो, यानी कि यहाँ अप्लाई कर सकते हो। Then अगर आप बात करें कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, इसके लिए जा सकते हो ट्वेल्थ पास के लिए। अकाउंटेंट क्लर्क का बात करेंगे कम टाइपिस्ट का, यहाँ जा सकते हो, या फिर ट्रेन क्लर्क। एंड डियर मैं यहाँ पे अगर बात करूँ तो ये सभी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, ऐसा बात नहीं है। ट्वेल्थ पास में जाओगे तो अच्छा खासा यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगा, ठीक है, स्टार्टिंग सैलरी भी काफ़ी अच्छा रहेगा, जॉब प्रोफाइल काफ़ी अच्छा रहेगा और अलाउंसेस वगैरह आपको खूब मिलेगा भर भर के। जो बेसिक सैलरी रहता है उसमें अगर अलाउंसेस को जोड़ दिया जाए ना तो समझ लीजिए जो भी आपका बेसिक सैलरी उसे बीस से तीस हज़ार रुपया तक एक्स्ट्रा आपको अलाउंसेस के थ्रू मिल जाता है। तो सैलरी का बिल्कुल टेंशन लेना, अगर आप रेलवे में जा रहे हो तो उसके लेकर तो बिल्कुल सोचना ही नहीं है, समझ रहे हो कि नहीं। तो ये कुछ हो गया, जिसमें अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ये काफ़ी अच्छा पोस्ट होता है। अगर बात करूँ जूनियर क्लर्क, ट्रेन क्लर्क, सभी पोस्ट, सभी पोस्ट जो होता है काफ़ी अच्छा होता है ना। ये तो हो गया मेरा ट्वेल्थ लेवल का। अब ना बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो ट्वेल्थ का बाद ग्रेजुएशन करते हैं, ठीक है। तो ग्रेजुएशन के लिए कौन कौन सा पोस्ट के लिए जो आप एलिजिबल है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो एज अगर मैं बात करूँ, एज दोनों का सेम होने वाला है, एज वही रहता है। लेकिन यहाँ पे आप बात करते हैं सर अगर मैं ट्वेल्थ किया हूँ तो ट्वेल्थ के लिए यानी ग्रेजुएशन के लिए किस किस पोस्ट में मैं जा सकता हूँ। तो इसमें देख लो आपका senior commercial cum ticket clerk हो जाता है, गुड्स गार्ड काफ़ी बड़ा पोस्ट है और काफ़ी अच्छा सैलरी इसमें मिलता है, अप टू एट्टी थाउजेंड तक चल जाता है, ठीक है। और आगे अगर बढ़ेगा तो डेढ़ लाख भी जा सकता है। ट्रेन असिस्टेंट का बात करेंगे, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का बात करेंगे, junior accountant assistant cum typist का बात करेंगे, सीनियर टाइम कीपर का बात करेंगे, या फिर कमर्शियल अप्रेंटिस का बात करेंगे, या फिर स्टेशन मास्टर, जिसमें अगर मैं बड़ा बड़ा बोलूं तो these are very famous. First one is goods guard and second one is station master. तो ये जो आपका है ये दोनों, ये both are both are very famous category in railways, ठीक है। तो इन दोनों का जो है काफ़ी एक बड़ा पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा लोग इसमें जाना पसंद भी करते हैं। ये दोनों का टू नंबर एट नंबर, क्योंकि यहाँ पे जो अगर मैं बात करूँ सैलरी का, तो सैलरी भी काफ़ी अच्छा आपको मिलता है, वर्किंग कल्चर काफ़ी अच्छा है, जो अगर मैं बात करूँ अलाउंसेस वगैरह वो भी काफ़ी अच्छा है। तो बहुत सारा फैसिलिटी यहाँ पे देखने मिलेगा। तो ये क्या था हम लोग का ग्रेजुएशन बेस्ड था। तो मैं इधर कर लेता हूँ ताकि सभी चीज़ आप लोग को दिखाई दे, समझ आए कि नहीं। चलिए गाइज, अब ये हो गया ट्वेल्थ का मैं बता दिया एंड आपका ग्रेजुएशन का बात किया। थोड़ा हम लोग बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस सर क्या होता है, कितना स्टेज में एग्जाम होता है अगर मैं एनटीपीसी में जाना चाहता हूँ तो। तो डियर दो स्टेज आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा अगर आप एनटीपीसी में जाना चाहते हो। पहला स्टेज जो होता है फर्स्ट स्टेज, फर्स्ट स्टेज में, और दोनों का दोनों ऑब्वियसली बात है नॉन टेक्निकल है तो आपको नॉन टेक ही पूछा जाएगा। तो सबसे पहले आपका रहता है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में क्या रहता है, सबसे पहले तो आपको करंट अफेयर पूछा जाएगा, ठीक है, करंट अफेयर। Then आपका जीके पूछा जाएगा। जीके मीन्स क्या आता है, जनरल नॉलेज से रिलेटेड। जनरल नॉलेज में आ जाएगा जो सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे प्रथम, सबसे इस टाइप से आ जाता है। डिस्कवरी, इन्वेंशन पूछेगा, समझ रहे हो ना कि नहीं। करंट अफेयर तो पूछेगा ही पूछेगा। अब इस करंट अफेयर से आपका पॉलिटिकल, पॉलिटिकल कोई इशू रहेगा उसका करंट अफेयर पूछ देगा, स्पोर्ट का कोई करंट अफेयर रहेगा वो पूछेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो हिस्ट्रिकल करंट अफेयर, आप बोलेंगे सर हिस्ट्री में करंट अफेयर कहाँ से बनने लगा।
मान लेते हैं कि कोई भी एक्सवेशन हुआ, कोई खोज हुआ, नया चीज पाया गया, जैसे हड़प्पा सभ्यता से, तो वहां से अगर कोई चीज खोज हुआ तो वो करंट अफेयर के लिहाज से आ गया हिस्ट्री का क्वेश्चन। पॉलिटी, मान लो कोई आर्टिकल न्यू बना है, कोई अमेंडमेंट हुआ, संविधान संशोधन हुआ है, या कहीं पे न्यू स्टेट बना है, यूनियन टेरिटरी बना है, केंद्र शासित प्रदेश वगैरह बना है, तो वो किस संविधान के अकॉर्डिंग संशोधन किया गया, जीएसटी लागू हुआ किस संविधान संशोधन के अकॉर्डिंग लागू हुआ, तो ये पॉलिटी में आ जाएगा, लेकिन करंट अफेयर आएगा। तो आज के टाइम पे जो पॉलिटी, पॉलिटी से क्वेश्चन पूछता है, हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछता है, इकोनॉमी से क्वेश्चन पूछता है, ज्योग्राफी को क्वेश्चन पूछता है, ये सभी का सभी करंट अफेयर में ही घुसा देता है। ज्योग्राफी से भी पूछ सकता है कोई, जैसे मान लो अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ, जम्मू कश्मीर जो हुआ दोनों अलग हुआ, ठीक है, उसको अलग अलग यूनियन टेरिटरी बनाया गया, तो वहां से भी आपको क्वेश्चन ऐसा बना सकता है कि बताओ अभी वो जो बना कुछ भी बोल देगा, न्यू कोई स्टेट बनता है, कोई नया जो है आपका सिटी बनता है, न्यू सिटी फॉर्मेशन होता है किसी स्टेट का, तो ये सभी किसमें आ गया, ज्योग्राफिकल एरिया अगर उसका चेंज होगा तो वो आपसे क्वेश्चन पूछ देगा। बाकी स्टेटिक भी पूछेगा आपको हिस्ट्री पॉलिटी, स्टेटिक मतलब बाबर अकबर वाला हिस्ट्री भी पूछ सकता है, समझो। ज्योग्राफी आपको पूछ सकता है, पानी रिवर से कहाँ बड़ा डैम वगैरह है, मानसून वगैरह के रिलेटेड पूछ सकता है, सॉइल पूछ सकता है, ये सभी चीज़ पूछ सकता है। इस तरह पॉलिटिक्स में बात करें तो आर्टिकल वगैरह से पूछ सकता है आपसे, कौन सा आर्टिकल में क्या आता है, सभी चीज़ पूछ सकता है। पावर पूछ सकता है प्राइम मिनिस्टर का, पीएम का, तो वो भी आपको पूछ सकता है, ठीक है। ये सभी चीज़, इसका सबसे अच्छा बुक है लूसेंट, आप ले लो। लूसेंट से आपका टोटल जीके जीएस सब कुछ हो जाएगा स्टेटिक। खाली करंट अफेयर के लिए आपको स्पेशल बुक लेना पड़ेगा, जो मार्केट में मिल जाएगा बुक, वन ईयर का या सिक्स मंथ का मिलता है, उससे आप प्रिपेयर कर सकते हो आपका इस पर्सन को। देन आपको जैसे मैंने देखो जीके कहा था, जीके यहाँ अलग पूछा जाता, तो जीके मैंने जैसे कहा इसमें आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक, ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन पूछेगा। स्टेटिक जीके भी रहता है। स्टेटिक मतलब जो हमेशा के लिए, मान लो दुनिया में पर मान लो इंडिया का बात करेंगे, इंडिया में फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन थे, ठीक है, तो वो तो आपका स्टेटिक हो गया ना, उसको कभी चेंज होने वाला नहीं है आज या दस साल बाद, तो ये स्टेटिक कहा जाए। सबसे बड़ा नदी कौन सा है भारत का, या सबसे वर्ल्ड का सबसे बड़ा नदी कौन सा है, बड़ा चौड़ा नदी कौन सा है, लंबा नदी कौन सा है, ये सभी चीज़ें स्टेटिक पाया जाता है, स्टेटिक जीके रहता है और बाकी पॉलिटी वगैरह रहता है। मैथ आपसे पूछा जाएगा, रीजनिंग आपसे पूछा जाएगा, सेम चीज जो है वो कॉपी पेस्ट होता है सेकंड स्टेज में भी, मतलब आपको दो स्टेज को क्वालिफाई करना पड़ेगा अगर आप एनटीपीसी को क्वालिफाई करना चाहते हो रेलवे का, ठीक है, तो ये चीज है। तो और सीबीटी का मतलब क्या होता है, और ये दोनों जो दोनों होता है these are CBT based, मतलब कंप्यूटर टेस्ट बेस्ड, मतलब आपको कंप्यूटर में जाके वहां पे डिस्प्ले पे क्वेश्चन रहेगा, आपको थ्रू दी माउस आपको सिलेक्ट करना है करेक्ट आंसर, कीबोर्ड का यूज नहीं करना, आपको बस माउस से सिलेक्ट करना है। ऑप्शन चार ऑप्शन दिया रहेगा, एक क्वेश्चन का चार ऑप्शन, जिसमें से एक आपका सही रहेगा, बाकी तीन आपका रॉन्ग आंसर रहेगा। And one by third negative भी होता है, वन बाय थर्ड आपका क्या होगा, नेगेटिव होगा, मतलब हर तीन क्वेश्चन को अगर आप गलत करते हो तो एक नंबर काट दिया जाएगा ना, पर क्वेश्चन पे एक क्वेश्चन पे पॉइंट थ्री थ्री नंबर आपसे काट लिया जाएगा। मतलब अगर आप गलत करते हो कोई एक क्वेश्चन तो जो गलत किए वो तो कटा ही कटा, लेकिन जो सही किए उससे भी पॉइंट थ्री थ्री नंबर आपसे काट लिया जाएगा। तो ध्यान रखना है, बिल्कुल तुक्का नहीं मारना है, आप जो जानते हो जो सिक्योर हो उसी को करो। अगर आपको लगता है कन्फ्यूजन तो एक बार आप बनाओ पहले, सारा हंड्रेड जितना टच कर सकते हो, जैसे आप आउट ऑफ हंड्रेड में आपने सिक्सटी अटेम्प्ट करा या सेवेंटी अटेम्प्ट करा, थर्टी नहीं हुआ, कुछ कंफ्यूजन है, तो सेकंड टाइम अटेम्प्ट करो, because उसमें काफ़ी आपका टाइम लेगा। पता चलेगा जब बनाते हुए बनाते हुए जा रहे हो आप एग्जाम में और फोर्थ क्वेश्चन या फिफ्थ क्वेश्चन में अटक गए, अब आप बोलेंगे इसको सॉल्यूशन करके ही मुझे आगे बढ़ना है, वो गलती आपका रहेगा। वहाँ पर क्या रहेगा, अब पता चलेगा तीस क्वेश्चन बनाते बनाते ही आप एक घंटा पार कर दिए, तो आपको वो आप पता चलेगा आगे बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन था जो देख देख के हो जाता, तो वो गलती नहीं करना। वन फ्लो में जो बन रहा उसको बनाइए, जो नहीं बन रहा उसको छोड़ते जाइए फटाफट। एक बार देखिए अगर आया तो ठीक है, नहीं आया तो सेकंड टाइम देखेंगे, ठीक है। और उसके लिए भी सारा दिया रहता है, ग्रीन ग्रीन दिया जाता है, पीला दिया जाता है, यानी कि फिर से उसको रिव्यू में बाद में करूंगा, येलो कलर से रहता है, उसको आप टिक करके आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। ये बहुत सारा ऑप्शन दिया रहता है। अगर आप बोलेंगे किस तरह का रहता है, पैटर्न क्या रहता है क्वेश्चन का, किस तरह अटेम्प्ट करना, वो भी मैं आप लोग को बता दूंगा ताकि वो भी आपका हेल्प हो। अगर आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो सीबीटी एग्जाम देने के लिए, अगर इस तरह का कोई, तो मुझे बताइएगा, ठीक है। और मुझे लग रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है कोई ना कोई तो अभी तक ऑनलाइन टेस्ट यानी सीबीटी दे चुके हैं, तो एक्सपीरियंस उन लोग को होगा ही। चलिए अब मैं बात करता हूँ सैलरी का। सैलरी कितना मिलता है, तो अगर मैं सैलरी का बात करूँ तो ये उन्नीस हज़ार से स्टार्ट होगा बेसिक पे, पैंतीस हज़ार तक जाएगा। तो यहाँ पे ये मत समझो इतना कम, यहाँ पे देखो अगर मैं गुड्स गार्ड वगैरह का बात करूँ तो वो काफ़ी ज़्यादा, वो तो चल जाएगा आपका सिक्सटी तक जाएगा, सिक्सटी के अस्सी साठ हज़ार तक चल जाएगा। और ये आपका बेसिक सैलरी का मैं बात करूँ, यहाँ पे अलाउंसेस वगैरह तो ऐड नहीं यहाँ पे किया हूँ, अलाउंसेस वगैरह को ऐड करूँगा तो ऑब्वियसली बात है ज़्यादा है। जैसे ट्वेल्थ लेवल का अभी मैं बात करूँ, अगर मान लेते हैं यहाँ पे देख लो जितने भी ट्वेल्थ लेवल का है सब में अगर बात करें तो ये फोर्टी के आसपास चल ही जाता आपका, फोर्टी के अलाउंसेस वगैरह अगर रह गई हैं तो फिफ्टी भी जा सकता है, ठीक है। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में बात करेंगे तो और भी जाएगा, तो फोर्टी तो फिक्स समझ लो। अगर आप गए स्टार्टिंग में तो अलाउंसेस वगैरह को लेके फोर्टी आपको पक्का मिल जाएगा, ठीक है। एंड अगर मैं बात करूँ ग्रेजुएशन लेवल का, ग्रेजुएशन लेवल का तो यहाँ पे जैसे कहा सिक्सटी तक पहुंच जाता है, कितना तक पहुंचेगा, साठ हज़ार तक आपको मिलेगा, पचपन से लेकर साठ हज़ार तक पहुंच जाएगा, पचास प्लस तो श्योर शॉट है कि आपको मिल जाएगा अलाउंसेस वगैरह को ऐड करके। क्योंकि देखो रेलवे का फायदा क्या होता है, रेलवे का फायदा होता है कि एक तो आप इंडिया लेवल में आप देखो कहीं भी काम जॉब करोगे, लेकिन जब आप रेलवे में जॉब करते हो तो उसका एक मान अलग है, अलग एक सम्मान है। और you know that इसके लिए कितना फाइट करना पड़ता है, करोड़ों बच्चों में आपको सिलेक्ट होना, करोड़ों का भीड़ होता है जिसमें से आप चुन के जाओगे। तो ऑब्वियसली बात है जब इसको आप इस इतने बड़े एग्जाम को क्रैक करते हो इंडिया लेवल का, वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन सेकंड लास्ट में बात करेंगे तो, एंड यहाँ पर रेलवे जो होता है वर्ल्ड का हम लोग का सबसे बड़ा अगर मैं बात करूँ तो है रेल रेल नेटवर्क का अगर मैं बात करूँ तो, ठीक है। और सबसे ज़्यादा कैरी भी करता है सामान को और सारे चीज़ों को, संसाधन सबसे नंबर वन है। तो इतना बड़ा चीज़ को अगर आप क्रैक करते हो तो रेलवे आपको बेनिफिट देती है। इसीलिए आप सुनिएगा कि हंड्रेड परसेंट जो रेलवे का जो भी इनकम आता है उसमें से नाइन्टी फाइव परसेंट तक तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने एम्प्लॉय का पेंशन देने में, सैलरी देने में, अलाउंसेस देने में खर्च कर देती है।
समझ रहे हो ना। ये सभी चीज़ों को बस जितना आता है, अगर सौ रुपया रेलवे कमाते तो नाइन्टी फाइव रुपीज़ आप लोग में खर्च कर देते हैं, जो आप लोग बनने वाले हैं और जो वर्किंग में हैं। तो ये सभी किया जा रहा था because आप उस पोस्ट पे आए हो, उतना लाखों करोड़ों बच्चों में सिलेक्ट हो गए, तो बेनिफिट आपको खूब मिलेगा, जो कोई और जॉब में नहीं मिलेगा वो आपको रेलवे में मिलेगा। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ तक कि ग्रुप डी वाले को भी बहुत अच्छा तक पोस्ट मिलता है, अगर तीन चार साल जॉब करोगे तो तब आपको बहुत अच्छा सैलरी दिया जाता है, समझ रहे हो मेरी बात की नहीं। और मेन होता है अलाउंसेस, अलाउंसेस ओवर टाइम कीजिएगा तो उसका डबल पैसा मिलेगा, और बहुत सारे ऐसा चीज़ अलाउंसेस है जो आपको दिया जाएगा, तो इस सभी का ध्यान रखना। एंड I hope so ये सभी बताने के पीछे मेरा लॉजिक सिंपल सा था कि आप लोग स्टे मोटिवेट रहो, आने वाले टाइम में जल्दी देखने को मिलेगा एनटीपीसी का नोटिफिकेशन, तो आप अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करो, because ननटेक अच्छा खासा रहता है, आप इसको हल्के में नहीं ले सकते हो, एंड कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहेगा, ठीक है। कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहता है, मतलब अगर मैं बात करूँ ट्वेल्थ लेवल का, तो ट्वेल्थ लेवल वाला बच्चा जो पोस्ट होता है उसके लिए ट्वेल्थ वाला तो भरता ही भरता है, ग्रेजुएशन वाला भी भरता है, यहाँ तक की बात करेंगे पीएचडी वाला भी भर देता है, डॉक्टर लेवल का भी भर देता है, कोई एमए करता वो भर देता है, कोई डिग्री लेता, मतलब टेक्निकल नॉन टेक सब उसको अप्लाई कर देता है। तो टफ कंपटीशन आपके लिए होगा, तो आपको अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट पड़ेगा। बहुत बार तो ऐसा था कि दो साल का तक प्रिपरेशन करने के बावजूद भी नहीं होता, बट ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है because ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग दो साल पढ़ोगे नहीं होगा, सही तरीके से अगर पढ़ोगे, स्मार्ट तरीके से पढ़ोगे तब जाके होगा। उसके लिए क्या प्रीवियस ईयर का पेपर उठाना, ये नहीं कि सर आपने कहा जीके पढ़ना तो मैं कुछ भी जीके पढ़ रहा हूँ, नहीं, ये गलती मत करो, मैं तो कुछ भी पढ़ रहा हूँ। आप क्या करो, जो प्रीवियस में जैसे 2018-19 में जो एनटीपीसी का एग्जाम हुआ, आप उसका प्रीवियस ईयर का पेपर लो, पूरा बुक जाके खरीद लो, जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया 2019 का, उसका सोल्यूशन देख लो, तो वो वहाँ का मैथ लगाओ, रीजनिंग लगाओ, जीके लगाओ, वहाँ से आपको ओवरऑल आइडिया पता चलेगा कि किस लेवल का मैथ, किस लेवल का रीजनिंग, किस लेवल का जीके पूछा जाता है, करंट अफेयर कितना दिन तक पूछा जाता है। उस बेसिस पे आप क्या करो, बाकी अपना नोट्स वगैरह प्रिपेयर करो। अब अगर इस तरीके से करते हो ना, आप देखोगे हजार लड़का में, लाखों लड़का में आप सिलेक्ट हो जाओगे, because हर कोई ये चीज़ आपको फॉलो नहीं करता है, बस पढ़ते रहता है। और रेगुलर पढ़ो, डेली पढ़ो, एक घंटा दो घंटा पढ़ो, बट अभी से पढ़ते रहो, हमेशा पढ़ते रहो, ठीक है। काफ़ी, क्योंकि टाइम आपको जब आ जाएगा एक बार नोटिफिकेशन ना, फिर आपको बिल्कुल टाइम नहीं मिलने वाला है, क्योंकि माइंड पे स्ट्रेस रहेगा कि डेट आ रहा, डेट आ रहा, डेट आ रहा, फिर आप पढ़ नहीं पाओगे। उतना रिविजन भी करना पड़ेगा, इतना सारा टॉपिक्स है, मैथ है, रीजनिंग है, करंट अफेयर है, जीके है, जीएस है, साइंस वगैरह है, इसके अलावा आपका मैथ तो है ही है, एप्टीट्यूड है ही है, रीजनिंग, तो बहुत सारा चीज़ आपको पढ़ना है। अभी से आप प्रिपेयर करो। I hope ये आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल किया होगा वीडियो। अगर कोई डाउट रहे तो मुझे कमेंट कीजिएगा। और मैं आपको बता दूं, ये इसके बाद आपका आने वाला है वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कंप्लीट सिलेबस के बारे में। फर्स्ट सीबीटी में जो आपका सिलेबस है उसको मैं ब्रेकडाउन करके पूरा तोड़ तोड़ के आपको बताऊंगा कि जीके में कहां कहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, कितना नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, वो मैं पूरा ब्रेकडाउन कर दूंगा। इसके अलावा और एक मैं वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा एनटीपीसी के लिए बेस्ट बुक क्या रहेगा, मैथ के लिए, रीजनिंग के लिए, जीके के लिए, सभी के लिए। तो बहुत सारा चीज़ मिलेगा। और अगर कुछ से रिलेटेड और भी आपके दिमाग में कुछ डाउट चल रहा है जो मैं छोड़ दिया हूँ, आप मुझे पूछिएगा, ठीक है। मैं इसका सीरीज एनटीपीसी का लाऊंगा भी, पूरा का पूरा गाइडेंस सीरीज लाऊंगा, तीन चार वीडियो आएगा जिसमें ए टू जेड आप लोगों को बता दूंगा, ताकि वो हेल्प करेगा आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। चलिए गाइस, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक ले good bye and God bless you all. और अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया हमारे चैनल को तो रेलवे के पल पल के अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि यहाँ से आपको हर एक अपडेट मिलते रहे रेलवे के रिगार्डिंग। कुछ भी अगर चेंज होता, कुछ भी नोटिफिकेशन आता तो मैं आप लोग को जरूर शेयर करूंगा। तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। Bye bye.